जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं AAO को लेकर लगातार अपडेट है, तो अभी एक अपडेट है, आप सब देखें। जितने भी AAO का एग्ज़ाम दिए हैं विद्यार्थी, वह इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक पहुंच जाए। और रिजल्ट को लेकर अपडेट है तो ध्यानपूर्वक देखेंगे। <clears throat> सबसे पहले बता दें, यहाँ पे देख सकते हैं AAO का दिया गया है असिस्टेंट ऑडिटर ऑफिसर, 138 सीट था, आप सभी को मालूम है जो भी एग्ज़ाम दिए हैं। और एग्ज़ाम जो हुआ था आपका 20/8/2022 को हुआ। और रिजल्ट आने का जो टेंटेटिव डेट दिया गया था, यानी कि जो बीपीएससी के द्वारा, बीपीएससी आयोग के द्वारा जो डेट दिया गया था, कैलेंडर बनाकर दिया गया था कि 19/9 और 2022 को रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, लेकिन आज आपका 6/10/2022 हो गया। मात्र जो एग्जाम रिजल्ट डेट है उससे केवल अब आप देख सकते हैं एक माह से थोड़ा सा कम है, जो कि रिजल्ट आपका कई एक बार अभी तक आ जाना चाहिए, लेकिन अभी तक नहीं आया। इसको लेकर हम वीडियो बना रहे हैं कि कब तक रिजल्ट आएगा, क्या संभावना है। और आपसे एक बात बता दें, मेंस का भी डेट दे दिया गया है कि मेंस जो होगा यानी कि 5 नवंबर 2022 से 7 नवंबर 2022, यानी कि मेंस का तिथि भी दे दिया गया है। लेकिन विद्यार्थी जो भी हैं वो ये सोच में पड़े हुए हैं कि उनका रिजल्ट होगा तब तो मेंस की तैयारी करें, या तैयारी भी कर रहे हैं तो भी थोड़ा सा समस्या है कि सभी समय यहाँ पे लगा दें। अभी बहुत सारा उनके पास एग्जाम है, जैसे आप देख सकते हैं BSSC CGL भी है, बहुत सारे वैसे विद्यार्थी हैं जो BSSC CGL का भी फॉर्म भरे हुए हैं और ऑडिटर वाला फॉर्म एग्जाम भी उनका बहुत अच्छा गया है। यदि रिजल्ट आ जाता है तो यहाँ पे वो मेंस की तैयारी अच्छा से करेंगे, पूरा अपना 100% दे पाएंगे। लेकिन मेंस का रिजल्ट नहीं आने से बच्चों में ये असंतोष की भावना है, क्योंकि मान लीजिए यहाँ अपना 100% देते हैं फिर उनका रिजल्ट नहीं होता है, तो वहाँ BSSC CGL भी गया, ये भी गया, और BPSC का भी एग्जाम उनका अच्छा गया है, फिर भी वह नहीं कर पा रहे हैं। ताकि ये एक रिजल्ट हो जाए। कहीं भी कोई भी विद्यार्थी ये चाहता है कि 100% कहीं एक जगह नौकरी हो जाए, जो बेरोजगारी का धब्बा है वह समाप्त हो जाए। तो इसलिए मैं आयोग से बार बार विनती करूंगा कि इसको रिजल्ट AAO का जितना जल्द हो सके दे देना चाहिए। और ये मेंस का जो टाइमिंग दिया है 5/11/2022 को, ये भी डेट संभावित है, ये 100% नहीं है कि इसी दिन होगा। ताकि आप देख सकते हैं कि एक पहला बीपीएससी आयोग के द्वारा जब से कैलेंडर जारी किया गया है, ये पहला मौका था कि यहाँ पे 100% खड़ा उतरना चाहिए, लेकिन यहीं पे पहला स्टेज में ही बीपीएससी कैलेंडर फेल कर गया। क्यों फेल कर गया, मैं क्यों बोल रहा हूँ ऐसा, ताकि 19/9 को ही रिजल्ट देना था, लेकिन अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक रिजल्ट नहीं दिया गया है। तो वैसे विद्यार्थी जो मेरे बातों से सहमत होंगे, यदि रिजल्ट लेट से दिया जाएगा तो इसको भी थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए ताकि बच्चों को समय मिल सके मेंस की तैयारी करने के लिए। यदि आप सहमत हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करें। मुझे जहाँ तक लग रहा है कि एक से दो दिन में, 1 से 2 दिन यानी कि इस सप्ताह में, इस सप्ताह में आपका रिजल्ट आ जाएगा। इस सप्ताह में आपका रिजल्ट 100% दे देना चाहिए। फिर भी देखिए आयोग है, जब आयोग अपने बातों से मुकर सकता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, लेकिन एक सप्ताह के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो आप धैर्य बना के रखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।